नमस्कार दोस्तो दोस्तो बिहार पुलिस देखे बिहार पुलिस का एक्जाम जो है साथ तारीक को आपका संपन हो चुका है अगला एक्जाम आप देखेंगे तो 11 तारीक को होने वाला है यह जो आपको हम सेट करवा रहे हैं इसका सेट हमने जो है कलेक अपलोड किया था और सब कोशन देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं । तो पहला हमारा कोशन क्या है देखेंगे। पहला प्रस्ते के मुगल कार मुगल वन्स का संस्थापक कौन है ते का सभी को पता है बाबर हो जाएगा आपस नंबर जो है एस ही आंसर होगा ठीक है और बात करेंगे हां मुगल यानि बाबर का जो आपका एक तरीके से बोल सकते हैं 1526 से लेकर के 30 तक इसका जन्व जो है फ पूछ सकता है हुमायू ने कोहिनूर हिरा गौालियर के दिवंगत राजा विक्रम जीत के परिवार से प्राप्ट किया था अगला कि आनंद मठ के रचाईता कौन है देखिए आनंद मठ के रचाईता आप सब लोग अच्छे से याद रखिएगा बंक्तियम चैनल चटरजी ह जाएंगे या फिर उपाध्या भी आप बोल सकते हैं ऑप्शन नमर जो है आपका दूसरे का सी सही आंसर होगा अब यहां देखें दीन बंधु मित्र पर दिया गया है तो निल दरपन एक तरीकी से बोल सकते हैं जो रचीता है निल दरपन के तो यह दिन बंधु मित्र हो जाएंगे ठीक है और देखिए यह बंगाल में निल विद्रहों का जो है करण बना था भारत भारती की बात करते हैं भारत भारती पुस्तक रचीता कौन है मात्री सरण गुप्त हैं तो यह प्या पास्थे से कुशन याद रखिएगा सत्यार्थ प्रकास के लेखा कौन है सत्यार्थ प्रकास जो आपका डिस्कसिन कराने लिलाख होगा मैं आपको करवा दूँगा अगला कि आजीवक संपरदाय के संस्थापक कौन है देखिए आजीवक संपरदाय के संस्थापक आप देखेंगे तो यह आपको हो जाएंगे मखली पूत्र गोसाल ऑप्सन अबर संपरदाय के संस्थापक और ये अचार अजीथ है चालेक संपरदाय के दर्बार में किसे युनानी राजदूतक के रूप में भी हैंगे चैनि में बहुत तेसे सही आंसर हो जाएगा मेगस्थनी इसका उत्तर होगा ठीक है अच्छसे स्यद्र करें गया लकिज्थे American जिस मंगियाम छरी निम्न में से कौन सतनों जो है धम में वंडित नहीं कि जराए butter संग के प्रति आस्था नहीं था बाकी माता पिता का अंग्या पालन दान पुन्य मात्र भाव्य सब आपका एक धम में वन्डित तक तो बोल सकते हैं नेश्ट हमारा के चरक किसके जो है राज चेकित सक्त है चरक तो यह आपको हैं कनिस्क के ओप्सन नमबर जो है शिक्स का हम हमारा कोशन है अरेंज दा वर्ड गुरूप इनकरेक्ट इसक्यूनेंस है ना तो आपको अरेंज करके बताना है तो सेवन का अंसर देखेंगे तो आप्सन नमबर यह होजा बी एसीडी बी सेट एसाइड उसके बाद आपका यूर बुक्स फिर आपका एंड फिर आपका य और यह कब किया गया था तो 1825 में दोस्तों यह किया गया था आप इसको अच्छे से याद रखिएगा और कुछ आपका और कोशन हम देख लेते जैसे आप देखेंगे तो आत्मी सभा का इस्थापना जो है राजा राम मोहराय के द्वारा किया गया है इंडियन लिक की बा और एक और इंपोर्टन जो है आरे समाच की स्थापना जो है स्वामी दयानंद सवस्ती के द्वारा किया गया है तो मैंने चारों आप्शन जो है बता दिया है अब देखिए 9 का आपसर देखेंगे तो आपको बतायते हैं इसका आंसर आपसर नंबर B होगा इसको बना गितांजली किसकी रचना है तो यह है रविन्नाथ ठाकूर का है ठीक है आगे देखेंगे किस अधिवेशन में सुराज सब्द का प्रियोग किया गया है किस अधिवेशन में तो यह किया गया है बोल सकते हैं 22 हो जाएगा ऑपसर नंबर A सही होगा दा टीचर डैस टू यहां आगे प्रत्रत का संबंद किससे से है मतकिसमें देखें तो यह आपका उत्पाद असू चैया भी शिखन की मतर हो जाएगा सब्सक्राइब कि राजीज में लाते हैं आप सेनबर शवान हो अन्सरन क्यूबा की मुद्रा की आप बात करेंगे तो क्यूबा पेसो होगा क्या होगा क्यूबा पेसो हो जाएगा और एक आपका दिया गांबिया गांबिया की मुद्रा बात करेंगे तो गैंबियन डालासी है गैंबियन डालासी है अलाकि चिडिया सब्द का पुरियोग बुगदान होता है तो इसका आंसर हो जाएगा अपिक्छा करित कम हो जाएगा आप्स नमबर जो है विशेष बल जो है दिया गया था विशेश बल दिया गया था तो आपको हो जाएगा गारी बी निवारण तथा सही उत्तर हो जाएगा इस योजना की अधी की बात करते हैं तो देखिए 1980 से ले करके 85 की बीच में जो है इसका अधी माना जाता है ठीक है अच्छे स्याद रखिएगा अगला है कि बुद्धा डिलीवर्स डिलीवर्ड हीज फॉस्ट सर्मॉन एट सारनात फाइंड आउट द अब यहां पर देखिए कुछ मैट का क्वेशन है जो कि आप सभी को हम आंसर बता देंगे आप वीडियो जो है रोक करके इसको बना लीजिएगा ऑप्शन नमबर सी होगा अगला कि अंसलूत असंतुलीत है ना असंतुलीत विकास का सिध्धान्त किस ने दिया था असंतु असंतुलीत लिखा गया है जो कि टाइप मिश्टेक आते हैं कुछन नमबर 21 पर बोल सकते हैं विकास का सिध्धान्त किस ने दिया था देखिए इसका आंसर आपको हो जाएगा दादाभाई नरोजी ऑप्शन नमबर 21 का सी सही आंसर हो जाएगा धन निसकासन का सिध्धान जो है दादाभाई नरोजी के द्वारा ही दिया गया था भारत में नुट जारी करने की कौन सी प्रणाली जो है अपना जाती है तो देखिए इसका आंसर आपको जाएगा नियूंतम भंडरन प्रणाली हो जाएगा ऑप्शन नमबर 22 का भी होगा सैतान की आत का अर्थ क्य सिट के लिए भारती तेन बंग और आपको 27 नमर का जो है भी हो जाएगा अगला हमारा है देख लेते हैं कि अधना की टोकियो स्थित इस्टोग ग्सेंज का नाम क्या है इस टोक एकसेंज का नाम आप देखेंगे तिया तो का निक्की हो जाएगा आगे आपका कोशन क्या है अगला आपका कोशन बोला है कि राष्टरी पिछडा वर्ग आयोग की स्थापना कब हुई है तो 1993 में हुआ है ऑप्सन नमबर जो है आपका डी सही आंसर होगा इस आयोग को किसी जाती को पिछडा वर्ग की सूची में सामिल करने था बाहर करने सं सिक्षण कर इस संबंद में किन सरकार को सलहा देने का अधिकार है जो की फिक्षण बताना है इसका 27 का अंसर क्या होगा इसका आंसर आपको जो है फैक्ट यानि ऑप्सन नमबर ए होगा खनीज क्या है देखिए खनीज के बारें पूछ रहा है तो आपका अकार्बनिक ठोस हो जाएगा ऑप्सन नमबर जो है 28 का सी होगा टकला मकान है ना टकला मकान जो कि मरुस्तल किस देश में इस्तित है दोस्तों यह आपको देखने को मिलता है चीन में जो कि ऑप्सन नमबर आपका डी होगा सांभर जील किस राजी में इस्तित है सांभर जील आपको कहां पर देखने को मिलता है तो यह आपको राजस्थान में देखने को मिलता है और जिर गोंव कास्मिरैं तो आपको जम्मू कास्मिर में देखने को मिलता है अगे हमारा कोशन हे एक आपका कोशन सांच ताल जीव है राजल में दोस्ते आपको देखने को मिलता है उत्रा खंड में सही होगा निंदलिखित में से कौन सा कारक कारड जो है वर्षा कराने में यहाँ पर देखे कि टाइक मिस्टेक है कारड वर्षा कराने में महत्पूर योगदान देता है तो इसका आंसर आपको जागा वास्पन और संगनन दोनों ऑप्सन नमबर सी होगा अगला कि फिल इन द साफसित के वास दिवसकभ मना जाता है तो यह को यह मनाते हो दूप माई के दिन और आपका नंबर आपका सबसे बड़ा जिवित प्रक्षे कौन सा है अकार में जो आपका सबसे बड़ा होता है आपका सुत्र मुर्ग हो जाएगा भारत के राष्टर पती पर महावयोग चलाया जा सकता है किसके द्वारा आंसर हो जाएगा संसर द्वारा अगर राष्टर पती पर महावयोग अगर चलाना है तो राष्टर पती को कितन पहले जो है नोटिस भेजना होता है आप कमेंट करके बताईएगा भारत में सरकार के संसदी परणाली जो है कहां से गरहन की गई है तो दोस्तों ये गरहन की आगे है ब्रटी ससम्मिधान से उप्सन नमर जो है 38 का सी सही अंसर हो जाएगा ब्रटी ससम्मिधान एक आपका कुशन आता है ऐरलेंट, ऐरलेंट से क्या आता है तो राज की निती निद्रिसक सिध्धात कहां से लिया गया है तो आइरलेंड से लिया गया है ये भी आप अच्छे से याद रखेगा अगला हमारा है 49 नमबर इसका आंसर आप देखेंगे तो आपसन नमबर भी हो जाएगा सुप्रीम कोट के जाजों की संख्या को कौन जो है बदल सकता है आंसर हो जाएगा कानून द्वारा संसद आपसन नमबर जो है आपका भी सही आंसर होगा चले आगे हमारा कोशन नमबर 41 क्या है देख लेते हैं बोल रहा है निमलिखित में से कुन राज येपाल को उसके कारेकाल से हटा सकता है आंसर हो जाएगा राष्ट्रपती ओप्सन नमर जो है 41 का सी सही आंसर होगा तकि भारत में राष्ट्रपती के बाद उपराष्ट्रपती के बद कारेकारणी में दुसरा सबसे बड़ा जो है पद होता है अब 22 का आंसर बताए क्या होगा देखे 42 का आंसर देखेंगे तो यह जो है सही आंसर होगा 42 कि 2003 के बान्विवें संसुधन अधिनियम द्वारा आठवें सूची में उप्रयोक्त में से कौन सी भासाएं जो है सामिल की गई थी यह आपका कुशन हमेशा आता है तो आप बोल सकते हैं आपका तीन और पांच यानि बोडो और संथाली डोगरी और मैथली तो आप्शन निंबर जो है सी सही आंसर होगा आप चारों को हम समझ लेते हैं क्योंकि यहां से आपका कुशन हमेशा बनता है जैसे देखिए वर्स 1967 में सिंथी जो है किसवा समिधान संसुधन हुआ था एक समिधान संसुधन की बात करते हैं तो 1992 में हुआ था क तो यह आपको जाएगा मध्य परदेश में ऑप्शन नमबर जो है सही होगा अगला के चूज द ऑब्जेक्टिव है ना स्वरी ऑब्जेक्ट इन द सेंटेंस ही ही डिसकॉंटिन्यूट हीज इस्टडी तो 45 का आंसर देखेंगे तो आपका हीज इस्टडी हो जाएगा और अप्शन नमबर जो है सही होगा अपका आंसर सी होगा इवीयम में अधिक्तम कितने प्रतियासी हो सकते हैं तो आपका चौशन हो सकता है ऑप्शन नमबर डी सही होगा किस समय धानिक संसुधन द्वारा जो है नगरपालिका वेध्यक पारित हुआ है तो चुबहत तर् तो 43 में तो से यच तक नगरपालिका का उलेख है अगला हमारा है कोशन नमबर पचास इसका आंसर आपका भी इसको देखे वीडियो रोक करके इसको बनाईएगा आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलेगा राजेपाल के पद पर नियुक्ति के लिए नियुक्ति के लि तो यह आपके तीन भेद हो जाएंगे ऑप्सन नमबर जो है बी सही आंसर होगा तीरपन नमबर का आंसर जो है आपका डी सही हो जाएगा इसको बनाईएगा चोवन नमबर का आंसर आपका सी हो जाएगा पच्पन नमबर का आपसन नमबर जो है आपका सी हो जाएगा कौन गैस में द्होनी तरंगे सदेव होती हैं सदेव होती हैं तो आपका अनुद्यर्द हो जाएगा option number B right होगा जल विधु तो किस उर्जा से उत्पन की जाती है आंसर हो जाएगा देखें आप देखेंगे तो इस्तति उर्जा में और गतिज उर्जा में तो option number जो है आपका D right answer होगा अति चालक वह चालक है जिसका Dash होता है जिसका Dash सुनि होता है तो यह आपका प्रतिरोध होगा क्या होगा अंसर प्रतिरोध option number C समवेग P और द्रब्यमान M वाली किसी वस्तू का वेग क्या होगा किसी वस्तू का वेग पुछ रहा है क्या होगा तो P upon M हो जाएगा option number C हो जाएगा अलाकि घंदानंद किस वर्ग के कवी है तो यह आपको जाएगा रिती मुक्त के कवी है ऑपिसन नमबर जो है एक सट का भी सही आंसर होगा अलाकि सुजान चरित के रचिता है तो यह आपको जाएगा सूदन option number B होगा तेल की दीपक की बत्ती में तेल उपर चड़ता है तेल की दीपक की बत्ती में तेल उपर चड़ता है देखिए 63 का आंसर देखेंगे तो किसी कद तो किरिया के कारण होता है ओप्सन नमबर जो है 63 का भी सही आंसर होगा तो कि साबुन के घोल पर बुलबुले इसलिए बनते हैं कि जल में साबुन घोलने पर इसका प्रिश्ट तर्णाव जो है कम हो जाता है नेश्ट है कि फ्यूस्तार की प्रकृती होती है उच प्रतिरोध और निम्न गलनाग होता है तो ए जो है इसका सही आंसर होगा नेश्ट है बड़ा कि उपसर्ग सब्दों के डैस लगातार नए सब्दों का निर्मान करते हैं यह पका पहला ऑप्सण नंबर यानी पहले होगा वैदूत आवेस का एस आय मातर कि आप देखेंगे तो आपका प्मुलम होगी हों सैओ ही सरहूल तो यह आपको हो जाएगा मुंडा हो जाएगा option number जो है a right होगा मुंडा भील जाती कहां पर पाई जाती है देखे भील जाती दोस्तों देखेंगे तो आपका महराश्ट्र हो जाएगा option number जो है डी सही होगा अगला कि विसू डैस टू परस्यू higher studies क्या होगा आंसर इसका आंसर देखेंगे तो आपका वांटेड ऑप्सन नमबर डी होगा अहार में आयोडीन की कमी की करण जो है कौन सा रोग होता है तो यह आपका घेंगा रोग होता है option number डी सही होगा विटामिल डी कर असानिक नाम क्या है तो कैल्सी फिरल हो जाएगा वि यह आप देखेंगे तो यह आपका अगनियासे हो जाएगा option number डी सही होगा यह एक अंतह सरावी हैं अंतह सरावी और बहिस रावी दो परकार की गरंतियां हैं एंजाइम मुलता जो है प्रोटीन होता है और कि छिपकलियों का अध्यन क्या कहलाता है छिपकलियों का अध्य का अध्यन करते हैं और सेली कल्चर आप देखेंगे तो रिसम किट का अध्यन होता है माइकोलोजी का अध्यन फाइकोलोजी सेवालों का अध्यन पुमोलोजी जो है फलो का अध्यन होता है मेधक का वेगैनिक नाम क्या है देकि मेधक का वेगैनिक आप नाम देखेंगे त नाम का वैगानिक नाम आप देखेंगे तो मैंगी फेरा इंडिका हो जाएगा यह सब पोसन देखिए आ सकता है एक जाम में गुलकोज एक डैस कार्बन अनु है आंसर आपको हो जागा छे ऑपसन नंबर ए सही होगा पश्तर का अंसर देखेंगे तो आपका डी सही होगा अगला कि ढाले निमलिखियत में से किसका उचितम शुरोत होती है आपके दोस्तों यहां पर दाल दिखा गया है तो कि पढ़ने में दिक्कत हुआ है इसको फीर से प सुरोत देखने को मिलता है तो आपसन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा एंजाइम होते हैं कभी-कभी दोस्तों पढ़ने वाई मिश्टेक गलती हो जाता है तो आप सभी लोगों से माफी चाहेंगे वाई मिश्टेक आप सभी होता होगा पढ़ते पढ़ते चलिए आगे हम स खैक कहते हैं ओपनबर सी होगा इंस्ञुलीन की अलप स्रवण से कौन सी बिमारी होती ए कौँ बिमारी होती है तो देखिए मधुमय हो जाएगा ओप्सन सही आंसर हो जाएगा डाइबसकाय सकते हैंडास उतपक्ति में कि अधिक विविटता का कारण है यह आपका यौन प्रजणन हो जाएगा option number B होगा choose the part which contents error आपको बताना है तो इसका answer देखिए आपका C हो जाएगा अगला के लार निम्न में से किसके पाचन में सहयुक करती है लार दोस्तों यह आपका start हो जाएगा 83 का देखेंगे तो यह जो है सही उत्तर होगा प्रोटीन की अधिकता मात्रा पाई आती है देखिए प्रोटीन की अधिकता मात्रा देखेंगे तो दोस्तों यह आपको देखने की मिलता है स्वयाबीन में option number B होगा जीवान चकर की दिष्टी से पौध्य का सबसे महत्पूर अंग क्या है तो सबसे महत्पूर अंग देखे आपका पूस्प हो जाएगा option number A होगा वहाँ चुनिये जो मिश्ण नहीं है वहाँ चुनिये जो मिश्ण नहीं है तो आसुल आपका नहीं है option number D होगा वे सब्द जिनके सार्थक खंड ना हो सके उन्हें कहते हैं क्या दोस्तों उनको जो है हम रूड मूल कहते हैं A सही दोत है देखिए उर्जा का प्राथिमिक सुरूत आपको जागा कोईला option number C होगा अलकि translate the following sentence into English application में भी accepted लिखा गया है accepted तो इसका आंसर हो जाएगा आवेदन स्विकार किया सकता है A सही होगा अलकि CFSL का अर्थ क्या है इसका अर्थ आप देखेंगे तो देख लेते हैं इसका option क्या दिया गया है इसका option देखिए Central Forensic Science Laboratory हो जाएगा option number B सही होगा जल का हीमांक क्या है देखें जल का हीमांक देखेंगे तो आपका 32 degree Fahrenheit में आपको हो जाएगा option number D होगा विस्व हैपेटाइटिस दिवस देख का मना जाता है दोस्तों यह हम मनाते हैं आपका 28 जुलाई को मनाते हैं option number B हो जाएगा 29 जनवरी क्या मनाते हैं देटा सदनोक्षन दिवस की रूप मनाते हैं एक आपका कोशन आता है कि चार फरवरी को क्या मनाते हैं तो विस्व कैंसर दिवस की रूप में हम मनाते हैं इलेक्ट्रॉन पर डैस अवेस होता है इलेक्ट्रॉन पर तो option number B सही होगा कैलसियम का परमारू द्रब्यमान कितना होता है कितना होता है दोस्तों तो आपका 40 हो जाएगा सिर्का में कौन सा अमल जो है पाया जाता है सिर्का में तो इसका आंसर आपका 95 हो जाएगा acetic अमल होगा option number D अलक नीला थोथा क्या है आंसर हो जाएगा copper sulphate option number A होगा खाने का soda है देखिए इसका आंसर आप देखेंगे तो sodium by carbonate हो जाएगा option number B सही होगा रासाइनिक उधोग में कौन सा तेजाब मुल रासाइनिक माना जाता है आंसर हो जाएगा h2so4 h2so4 चूज दा सिनोनियम आफ दा फ्रेज गिव गिव अप तो 99 का देखेंगे तो आपको यहां पर रिनाउंस हो जाएगा option number C सुहागा का रासाइनिक नाम क्या है तो यह आपको हो जाएगा बोरेक्स option भी दोस्तों हमारा वीडियो जे हैई परसमाप्त होता है वीडियो कैसा लगा है कमेंट कीजेगा कल जो मैंने वीडियो अप लुट किया था नहींदे।